Hey everyone, welcome back to TheLaymanWay and let's continue this lecture जहाँ पे हम क्लॉक्स के क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। और ये लेक्चर बहुत ही छोटा रहेगा क्योंकि इसमें हम बस तीन चार क्वेश्चंस देखेंगे और कुछ रिजल्ट्स देखेंगे क्लॉक्स के जो पिछले में हमारे छूट गए थे, करेक्ट। तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं और आगे अपना लेक्चर कंटिन्यू करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, क्वेश्चन देखने से पहले कुछ रिजल्ट हैं जो आपको याद रखने हैं क्लॉक्स के रिगार्डिंग जो इंपॉर्टेंट है, तो वो ये बस आप याद रख लो कि जो हैंड्स ऑफ क्लॉक है, मतलब आवर हैंड, हैंड्स जब भी हम बोल रहे होते हैं तो आवर हैंड और मिनट हैंड की बात कर रहे होते हैं, है ना। तो ये जो आवर हैंड है और मिनट हैंड है, ये कोइंसाइड मतलब एक एक एंगल में ही आते हैं ऐसे करके, है ना। ये कोइंसाइड कितनी बार करते हैं एक दिन में? बाईस बार, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि एक दिन में ये बाईस बार कोइंसाइड करते हैं और एक घंटे में ये एक बार कोइंसाइड करते हैं। तो आप बोल रहे हो कि अगर, कि अगर एक घंटे में ये एक बार कोइंसाइड कर रहे हैं तो चौबीस बार होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए चौबीस बार। बट क्या होता है ना कि एक घंटे में एक बार कर रहे होते हैं तो दो ओवरलैप हो जाता है, ये ऐसे दो बार होता है जब ये ओवरलैप हो जाता है, मतलब दो बार काउंट हो जाता है, तो इसीलिए दो को हम माइनस कर देते हैं और बाईस बार आ जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि ये जो कोइंसाइड होता है ये बाईस बार होता है। और इसके बाद hands of a clock form right angles, तो राइट एंगल कितनी बार बनाते हैं ये, जैसे ये राइट एंगल बनता है ना जब तीन बज रहा होता है तो, तो ये राइट एंगल कितनी बार बनाते हैं? चवालीस बार, मतलब कि एक घंटे में एटलीस्ट एक घंटे में एक्चुअली दो बार बनाते हैं। तो टोटल बनाने चाहिए आ, कितने बार, ये बारह घंटे में चौबीस बार, टोटल बारह घंटे में चौबीस बार बनाने चाहिए। बट क्या होता है कि दो बार कोइंसाइड इसमें भी करता है, तो एक्चुअली में बारह घंटे में बाईस बार बनाते हैं, तो पूरे दिन में ये लोग चौबीस फोर्टी फोर टाइम्स ये लोग ऐसे राइट एंगल बनाते हैं, है ना। ऐसे ही सिमिलर केस होता है स्ट्रेट लाइन बनाने का। स्ट्रेट लाइन मतलब जैसे ये छः और जब छः बज रहा होता है तो ये एक सौ अस्सी डिग्री बनता है ना, तो ये बनाने के ये भी चवालीस बार बनाते हैं। तो ये सब आपको याद रखना है कि जो हैंड्स ऑफ क्लॉक्स हैं ये कोइंसाइड करते हैं बाईस बार दिन में, राइट एंगल बनाते हैं चवालीस बार और स्ट्रेट लाइन बनाते हैं चवालीस बार, ठीक है। बट इस टाइप के ऐसे रटने वाले क्वेश्चन आते नहीं हैं, ऑल्दो मैंने आपको बता दिया है। क्वेश्चन आते हैं इस टाइप के, जैसे कि ये वाला है कि वॉच गेन्स वाला, जैसे गेन और लॉस वाले होते हैं ना क्वेश्चन, उस टाइप के ज़्यादा आते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहे हैं। A watch gains uniformly in two minutes, अच्छा, a watch which gains uniformly is two minutes low, low नहीं है ये, स्लो है <laughs> स्लो है ये, two minutes, a watch which gains uniformly is two minutes slow at noon on Monday. Noon on Monday मतलब बारह बजे, बारह बजे मंडे को ये दो मिनट पीछे है, समझ में आ रहा है, स्लो मतलब पीछे है, दो मिनट एक्चुअल टाइम से पीछे है। And is four minutes forty eight second fast, इतना आगे है, फास्ट मतलब आगे है, at two P M on the following Monday, अगले मंडे को, जो सात दिन बाद फिर दूसरा मंडे आएगा ना, उस मंडे को ये चार मिनट फोर्टी एट सेकेंड फास्ट है, मतलब आगे है। व्हेन वॉज इट करेक्ट? तो क्या बोल रहा है ये कि मंडे को मंडे बारह बजे, कितना बज रहा है मंडे को बारह बजे, दैट इज वॉज नून, ये दो मिनट पीछे थी। तो हम जब पीछे है ये तो हम माइनस से डिनोट करते हैं, ये दो मिनट पीछे है, मान लो एक ऐसे नंबर लाइन सी है, है ना, ये दो मिनट पीछे है, यहाँ पे ये सही टाइम दिखाएगी, दिस इज़ करेक्ट टाइम, ठीक है। और फिर अगले मंडे को, है ना, अगले मंडे को कितने बजे, दो बजे, अगले मंडे को दो बजे ये कितने मिनट फास्ट है, चार मिनट फोर्टी एट सेकेंड, तो चार minute plus forty eight divide by sixty, इतने मिनट फास्ट है ये, ठीक है। तो मंडे को बारह बजे ये पीछे थी, कोई बीच में ऐसा दिन आएगा जब ये करेक्ट हो जाएगी, मतलब जब ये आ, कुछ भी ना फास्ट होगी ना स्लो होगी तो वो करेक्ट टाइम दिखाएगी। और फिर उसके बाद ये अगले मंडे को चार minute plus forty eight by sixty minute fast है। तो हमको ये निकालना है कि ये करेक्ट टाइम कब है, ये जो बीच में आ रहा है ना करेक्ट टाइम, ये कब आ रहा है। तो मेरे को एक बात बताओ कि इस मंडे से लेकर अगले मंडे तक कितने घंटे हुए टोटल, पहले तो यही बताओ। तो बारह बजे से अगले बार अग, इस बारह मंडे के, इस मंडे के बारह बजे से अगले मंडे बारह बजे तक टोटल कितने दिन हुए, सात दिन हो गए। सात दिन प्लस फिर बारह से दो, दो घंटे और हो गए, है ना। तो ये टोटल घंटे कितना हुआ, seven into twenty four plus two, तो कितना आएगा ये seven two fourteen, seven two one sixty eight plus two, ये आ जाएगा वन सेवेंटी आवर्स, है ना। टोटल कितना आ जाएगा एक सौ सत्तर घंटे, मतलब इस मंडे से लेकर अगले मंडे तो टू पी एम तक कितने घंटे हुए होंगे, वन सेवेंटी आवर्स हुए होंगे, ठीक है, वन सेवेंटी आवर्स हुए होंगे। अब ये क्या बोल रहा है कि वन सेवेंटी आवर्स में ये टोटल गेन कितना कर रही है, दो मिनट पीछे थी, है ना, तो ये दो मिनट पीछे थी और उससे ये आगे हो गई कितना, चार minute forty eight by sixty minutes. तो टोटल गेन कितना हुआ टाइम में, टोटल गेन कितना हुआ, दो मिनट का ये गेन, है ना, दो मिनट का ये गेन प्लस ये जो चार मिनट वाला गेन है ये भी, है ना, तो दो मिनट प्लस चार प्लस फोर्टी एट बाई सिक्सटी, इतना टोटल गेन किया है टाइम में इसने, समझ में आ रहा है। ये कितना होगा निकालते हैं इसको, सिक्स प्लस ये आ जाएगा कितना, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, टेन टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, फोर बाय फाइव, है ना। तो ये आ जाएगा सिक्स फाइव ज़ा thirty plus four, thirty four by five minutes. तो टोटल गेन कितना हुआ, thirty four by five minutes. तो एक सौ सत्तर घंटे में ये जो घड़ी है उसने कितना गेन किया है, एक सौ सत्तर बाय सॉरी एक सौ सत्तर घंटे में उसने कितना गेन किया है, थर्टी फोर बाय फाइव मिनट्स, ठीक है। ये हम थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख देते हैं कि एक सौ सत्तर घंटे जब हो गए तो इस घड़ी ने कितना गेन किया, थर्टी फोर बाय फाइव मिनट्स। इतना समझ में आ गया, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा है कि व्हेन वाज इट करेक्ट. तो मंडे जब था ये दो मिनट पीछे थी, बीच में कभी ऐसा टाइम आया होगा जब ये सही हो गई होगी, है ना। तो हमको यही तो टाइम निकालना है कि ये सही कब हुई है। तो मंडे से लेकर जब तक ये सही हुई हुई होगी तब तक इसने कितना टाइम गेन किया होगा, दो मिनट का गेन किया होगा, है ना, क्योंकि दो मिनट पीछे थी यहाँ पे, तो दो मिनट का जब गेन करेगी तभी सही टाइम दिखाएगी। तो हमको ये पता है कि thirty four by five minutes अगर गेन करती है तो एक सौ सत्तर घंटे होते हैं। इसका मतलब एक मिनट में कितना घंटा हुआ होगा, एक मिनट अगर वो गेन करती है तो कितना घंटा लगेगा, one seventy into five divided by thirty four, है ना, नॉर्मल रेशियो प्रपोर्शन।
दो मिनट अगर गेन करना होगा तो कितना हो जाएगा, two into one seventy into five divide by thirty four. इतना बेसिकली इतने घंटे चाहिए होंगे दो मिनट को गेन करने में, इतना ही तो हमको निकालना है। तो इसको हम निकाल लेते हैं, कितना आया सेवनटीन और इधर टेन और फाइव इंटू टेन फिफ्टी, तो ये आ गया पचास घंटे। मतलब इसको पचास घंटे लगेगा दो मिनट गेन करने में। और पचास घंटे कितना होता है, पचास घंटे होता है बेसिकली चौबीस इंटू दो, मतलब दो दिन प्लस दो घंटे और, है ना। तो मतलब मंडे बारह पी एम से लेकर दो दिन आप करो, कितना आएगा, ट्यूसडे और वेडनेसडे। तो वेडनेसडे का आ जाएगा, वेडनेसडे का ट्वेल्व पी एम आ जाएगा, फिर दो घंटे और आगे तो कितना आ जाएगा, टू पी एम। तो two P M of Wednesday would be our answer. दो पी एम वेडनेसडे को ये घड़ी क्या है, करेक्ट टाइम दिखाएगी। Are we clear on this? तो कितना आ जाएगा, two P M on Wednesday would be the answer. समझ में आ रहा है कैसे किया? बहुत ही सिंपल है, पीछे चल रही है आगे हो गई है ना, बस वो हमको टाइम नोट करना है और कितने घंटे में हो रहा है वो चीज़ वो नोट करना है और फिर हमको करेक्ट टाइम निकाल देना है, ठीक है। बस क्वेश्चन समझने, समझ आना चाहिए। समझ अगर आपको आ गया क्वेश्चन तो क्वेश्चन करने में कुछ दिक्कत नहीं होती, until unless you are not doing silly mistake या फिर आप बेसिकली वो सब नहीं कर रहे हो, गलत कैलकुलेशन नहीं कर रहे हो, कंसेप्ट समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। At what time in minutes between three o'clock and four o'clock both the needles will coincide each other. तो ये भी बहुत सिंपल है। ऐसे जब भी कोइंसाइड और राइट एंगल और ये सब होता है ना, तब वही कंसेप्ट, एक ही कंसेप्ट है जो आपके काम आएगा, वो है कि आप एक को रेस्ट पे मान लो, आवर एंड को आप रेस्ट पे मान लो और आप मिनट एंड को घुमाते रहो। और फिर जो भी वो पूछे, जैसे इसमें पूछा कोइंसाइड करेगा तो कोइंसाइड करेगा तो ये पूरा 360 डिग्री घूम कर घूमेगा, या फिर जो भी आपको सिचुएशन दी होगी उस हिसाब से आपको ये करना पड़ेगा क्वेश्चन, है ना। जैसे इसमें क्या सिचुएशन दी है कि तीन से चार के बीच में, तो तीन जब बजता है, जब तीन बजता है तो ये मिनट और ये कितना एंगल बना रहे होते हैं, नब्बे डिग्री बना रहे होते हैं, है ना। ऐसे होता है ना, तीन जब बज रहा होता है, तीन जब बज रहा होता है तो इस टाइप का होता है। अब जब ये पूछा है कि तीन से चार के बीच में, तीन से चार के बीच में कब ऐसा होगा कि ये आपस में कोइंसाइड कर जाएंगे, है ना। तो हम क्या करेंगे, हम आवर एंड को रेस्ट पे मान लेंगे। हम ये मानेंगे कि ये जो आवर एंड है वो रेस्ट पे हो गई है। अगर ये रेस्ट पे है, अगर ये मूव नहीं कर रही है, तो ये जो मिनट हैंड है वो जो है वो मूव करेगी और उसको नब्बे डिग्री कवर करना पड़ेगा, तभी तो ये फाइनली इधर आ जाएगी। तो हमने ये देखा था कि रिलेटिव वेलोसिटी हम यूज़ करते हैं, इसकी होती है पॉइंट फाइव, इसकी होती है छः। तो जब हम इसको रेस्ट पे मान लेते हैं तो ये कितना हो जाता है, छः माइनस पॉइंट फाइव डिग्रीज। तो मिनट एंड जो है वो एक मिनट में five point five degrees relatively cover करती है, रिलेटिवली इतना ये कवर करती है आवर एंड के रिस्पेक्ट में। तो एक डिग्री कितने मिनट में घूम जाएगी, one point five by one by five point five minutes में। ऐसे ही हमको कितना कवर करना है, नब्बे डिग्री कवर करना है इस मिनट हैंड को। तो नब्बे डिग्री कितने मिनट में घूम जाएगी, नब्बे डिवाइड बाय फाइव पॉइंट फाइव। ये अगर आप करोगे तो कितना आ जाएगा, नौ सौ बाय पचपन, that is five eleven और फाइव वन ज़ा फाइव, वन एट्टी, तो ये कितना आ जाएगा वन एट्टी बाई इलेवन। अब आप देख लो कि one eighty by eleven minutes किस ऑप्शन में आ रहा है, तो आप देख लो छः चार आना चाहिए, ये आ गया। इसको करोगे तो one seventy six plus four आ जाएगा ऊपर, वन एट्टी बाई इलेवन आ जाएगा, है ना। तो आंसर हमारा क्या हो गया वन एट्टी बाई इलेवन। ठीक है, समझ में आ रहा है? कुछ नहीं होता है ऐसे क्वेश्चन में, कुछ बहुत बड़ी कोई वो नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है। बस आप एक कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया कि भाई आवर एंड है उसको रेस्ट पे मान लो और फिर मिनट एंड को मूव करते रहो रिलेटिव, रिलेटिव वेलोसिटी से। ठीक है, वो वेलोसिटी ये है कि एक मिनट में वो पाँच पॉइंट पाँच डिग्री कवर कर लेती है। ठीक है, समझ में आ गया? आगे बढ़े। Hey everyone, sorry for interrupting you all, but this is just a demo lecture. For viewing the full course, you can go to our website w w w dot TheLaymanWay dot com and register for the full course. हम वहाँ पे बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी दे रहे हैं कंसेप्ट की, जैसे कि आपने इस लेक्चर में देखा ही होगा। बहुत ही एक्सटेंसिवली हम CSAT को डिस्कस कर रहे हैं, सारे एक एक पिलर्स को हम बहुत अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग से लेकर कॉम्प्रिहेंशन तक हम आपको सब हेल्प करेंगे मास्टर करने में। And believe me, after this course आपको कोई और ज़रूरत पड़ेगी नहीं CSAT करने के लिए, बस थोड़ी सी practice and you will be good to go. 66 marks तो आप आराम से ले आओगे 200 में से। सो डोंट वरी, इस कोर्स को करने के बाद CSAT आपका पेपर 2 जो है वो क्लियर हो जाएगा। So you can register for the course by going on our website W W W dot TheLaymanWay dot com. आप कोर्स शेड्यूल यहाँ से व्यू कर सकते हो, और अगर आप ये लेक्चर बाद में देख रहे हैं तो हो सकता है शेड्यूल आउटडेटेड हो गया हो, बट ये हमारा शेड्यूल था। एंड Demo Lectures के लिए you can always look on this playlist जहाँ पे सारे Demo Lectures पड़े हैं। एंड हमारी ये गारंटी है कि अगर आपको कोर्स पसंद नहीं आया तो हम आपको फुल रिफंड कर देंगे after you watch the course. So please go and register for the course. हम बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी दे रहे हैं and we want everyone to clear the CSAT. कोई भी प्रीलिम्स में इस वजह से नहीं रुकना चाहिए कि उनका प्रीलिम्स का पेपर, जो CSAT का पेपर है वो नहीं हो पाया। So please go, hurry up, register for the course. Thank you so much for watching this lecture, and for more further queries you can WhatsApp or call us at seven seven two four double eight six two five one. Thank you so much. I hope to see you all in the course. Bye bye and take care.